आज के इस वीडियो में देखिए, आज हम सुमित्रानंदन पंत जी का जीवन परिचय, उनकी रचनाएं, काव्यगत विशेषताएं, भाव पक्ष, कला पक्ष और साहित्य में स्थान देखने वाले हैं। आइए हम सबसे पहले देखते हैं इनका जीवन परिचय। तो देखिए कि सुमित्रानंदन पंत का जन्म सन उन्नीस सौ इक्यासी में कौसानी नामक ग्राम, जिला अल्मोड़ा, उत्तराखंड में हुआ था। तो इनका जन्म कहाँ पे, कौन से सन में हुआ? तो सन उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ, कौसानी नामक ग्राम में, जिला अल्मोड़ा, उत्तराखंड में हुआ था। इनकी माँ इन्हें जन्म देने के कुछ ही समय बाद इस दुनिया से चल बसी थी। तो इनकी माँ इनको जन्म देने के कुछ घंटों बाद ही इस दुनिया से चल बसी थी। इस दुनिया से उनका देहवास हो गया था। मातृहीन यानी कि माताहीन बालक ने प्रकृति माँ की एकांत गोद में बैठकर घंटों तक चिंतन करना सीख लिया। तो मातृहीन बालक ने प्रकृति माँ की एकांत गोद में बैठकर घंटों तक चिंतन करना सीख लिया था। एकांत में रहना इन्होंने सीख लिया था। अल्मोड़ा के राजकीय विद्यालय में प्रारंभिक शिक्षा लेकर काशी से मैट्रिक पास की। तो इन्होंने अल्मोड़ा के राजकीय विद्यालय से अपनी प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त की, फिर ये काशी से मैट्रिक पास की इन्होंने। अविवाहित, इन्होंने इन्होंने शादी नहीं की थी, ये अविवाहित थे। तो अविवाहित पंत ने साहित्य साधना में अपना जीवन समर्पित कर दिया। तो ये शादीशुदा नहीं थे, तो इन्होंने अपना जीवन साधना में ही पूरा समर्पित कर दिया था। भारत सरकार ने पद्म भूषण से अलंकृत किया। इनको भारत सरकार ने पद्म भूषण से अलंकृत किया और 29 दिसंबर सन सन 1977 ईस्वी में भारत के अमर सपूत ने चिरनींद में आंखें बंद कर ली। तो इनकी मृत्यु कब हुई? 29 दिसंबर सन 1977 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। तो ये था इनका जीवन परिचय, यानी कि इनकी घटना पूरे जीवन की। तो ये था जीवन परिचय। आप अपने अकॉर्डिंग जीवन परिचय लिख सकते हैं। ये काफ़ी बड़ा है, देखने में भी आपको काफ़ी बड़ा लग रहा होगा। तो आप इसमें से चार, तीन चार लाइन हटा सकते हो और अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ऐसा नहीं कितना में आपको इतने में नंबर मिलेंगे, छोटे में भी आपको नंबर मिल जाएंगे, लेकिन आपको इनके जन्म का सन और इनकी मृत्यु का सन जरूर याद रखना और इनको भी हंड्रेड परसेंट लिखना है। इसके बाद में आइए हम देखते हैं इनकी रचनाएं। तो देखिए, वीणा, पल्लव, गुंजन, युगवाणी, स्वर्ण धूल, स्वर्ण किरण, युगपंत, चिन, चिदम्बरा, कला और बूढ़ा। तो ये इनकी रचना है। आप दो तीन रचनाएं कर लीजिएगा, इतनी सारी रचनाएं करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि दो या तीन मुश्किल से आपको परीक्षा में लिखनी, तो आप केवल इतनी ही कर लीजिए, वीणा, पल्लव और युगवाणी। तो देखिए, युगवाणी से, युगवाणी यानी कि अपनी आवाज़ से गुंजन की वीणा, गूंज रही थी वीणा। इस तरह से आप इसकी तीन रचनाएं याद कर सकते हैं। युगवाणी से गूंज रही थी उनकी वीणा। अच्छे से स्क्रीनशॉट लीजिए। आइए अब हम देखते हैं इनकी काव्यगत विशेषताएं। देखिए, काव्यगत विशेषता में है इनका भाव पक्ष। भाव पक्ष यानी कि इनके मन के विचार, इनके क्या भाव रहे। आइए देखते हैं। तो प्रकृति में पंत ने आलंबन, उद्दीपन, मानवीकरण एवं एक उपदेश का, का रूप देखा है। देखिए, इन्होंने अपना जीवन पहाड़ों के बीच ही व्यतीत किया है, यानी कि ये प्रकृति से जुड़े हुए हैं, तो इनके विचार भी प्रकृति के ऊपर से ही रहेंगे। तो प्रकृति में पंत ने आलंबन, उद्दीपन और मानवीकरण एवं एक उपदेश का, का रूप देखा है। पंत जी प्रकृति के अनुरूप चिते, चित्रे थे। तो ये प्रकृति के एक अनुपम चित्रे थे। पंत ने सूक्ष्म भावों को काव्य में चित्रित किया है। अति सूक्ष्म यानी कि छोटे से छोटे भाव को भी इन्होंने महसूस किया है और अपने काव्य में बताए हैं। संयोग और वियोग यानी कि बिछड़ना और मिलना, दोनों की अनुभूतियों का इन्होंने गहराई से अपनी काव्य रचनाओं में प्रयोग किया है। देखिए, संयोग यानी कि मिलना, वियोग यानी कि बिछड़ना, इन दोनों की अनुभूतियों का चित्रण बहुत ही भावाग्राह है। तो ये है इनका भाव पक्ष कि प्रकृति में पंत ने आलंबन, उद्दीपन, मानवीकरण एवं उपदेश का, का रूप देखा है। पंत जी प्रकृति के अनुरूप चित्रे थे। पंत ने सूक्ष्म भावों को काव्य में चित्रित किया है। संयोग और वियोग की अनुभूतियों का चित्रण बहुत ही भावग्राह है। तो ये इनका भाव पक्ष है। आप अपना अकॉर्डिंग इसमें से छोटा कर सकते हैं, ऐसा नहीं जितना बड़ा मैंने लिखा इतना बड़ा आप लिखे। देखिए, बार बार कहने की आवश्यकता नहीं है, आप अपना अकॉर्डिंग छोटा कर सकते हैं। आपको यदि बड़ा लगे तो हर एक में आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि मैं आपको बार बार कहूँ। कला पक्ष, पंत जी की भाषा भावों के अनुरूप बदलती है। जो पंत जी है, इनकी जो भाषा है, वह भाव के अनुरूप बदलती रहती है। देखिए, सभी का कला पक्ष सेम होता है, थोड़ा सा ही अंतर होता है बस भाषा का, क्योंकि सभी अलंकार का प्रयोग करते हैं, इसके बाद छंद का प्रयोग करते हैं। हर एक कवि, कौन सा भी कवि है, आप आँख मीच कर उसमें एक दो लाइन ऐसे ऐड कर सकते हैं। सहज भाव से ही अलंकार प्रयुक्त हुए, सहज भाव से ही इनके काव्य में अलंकार प्रयुक्त हुए। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, श्लेष, यमक, अतिशयोक्ति, अन्योक्ति का प्रयोग मौलिक है, बहुत ही मोल है इनका। और पांच छह इन्होंने अलंकार का प्रयोग किया है अपने काव्य में। छंद योजना भी पंत द्वारा व्यवहारात्मक रूप में तैयार की गई है। जो छंद योजना है इनके काव्य में, वह व्यवहारात्मक रूप से तैयार की गई है। अब हम देखते हैं इनका साहित्य में स्थान। देखिए, साहित्य में स्थान भी इनका से सभी का सेम होता है। पंत जी छायावाद के आधार स्तंभ माने जाते हैं। जो पंत जी है वह छायावाद के चौथे कवि है। इनका साहित्य में एक महत्वपूर्ण स्थान है, इनका साहित्य में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। और आप एक लाइन, ये लाइन, एक तो ये इनका साहित्य में एक महत्वपूर्ण स्थान है, एक ये लाइन, और एक मैं अभी बोल रही हूँ कि हिंदी साहित्य के योगदान के लिए इनको हिंदी साहित्य सदा ही स्मरण करता रहेगा। आप ये दो लाइन हर एक कवि के साहित्य में स्थान में ऐड कर सकते हो और आपको फुल फॉल नंबर मिलेगा। ये मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो आपको अच्छे समझ में आया होगा आज का हमारा सुमित्रानंदन पंत जी का जीवन परिचय और उनसे जुड़ी रचनाएं, कला पक्ष, काव्यगत विशेषताएं के अंतर्गत कला पक्ष, साहित्य में स्थान और भाव पक्ष, ये सभी आपको अच्छे समझ में आए होंगे। आप अच्छे से बढ़िया से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से इनको कंप्लीट कीजिए और अपने अकॉर्डिंग इनको छोटा भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि मैंने जितना आपको बताया इतना ही आप लिखिए, इतना ही याद करें, ऐसा नहीं, आप अपने अकॉर्डिंग ढाल सकते हैं।